ये Prank Cake है जो बिगनर है उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है वीडियो। आप लोग एंड तक ज़रूर बने रहना। हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये तो मैं Prank Cake बना रही हूँ, लेकिन है ना जो नए नए हैं cake बनाना सीख रहे हैं उनके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। वैसे तो मैं पहली बार Prank Cake बना रही हूँ, मुझे आइडिया नहीं था उतना, लेकिन बनाकर काफ़ी अच्छा लगा। बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा था कि ये cake नहीं है। और जिनको मैं ये cake दी हूँ उनसे बोली थी कि आप लोग वीडियो मेरे साथ शेयर कर देना, मुझे यूट्यूब पे डालना रहेगा तो काफ़ी अच्छा लगेगा, लेकिन वो लोग मना कर दिए तो इसके लिए मैं वो पार्ट तो नहीं डाली हूँ। लेकिन हाँ, मैं ये बोलना चाहूँगी कि जो नए नए लोग हैं सीख रहे हैं तो वो रोज़ रोज़ स्पॉन्ज बनाकर cake नहीं ट्राई कर सकते हैं। और अगर वो cake बनाना सीख रहे हैं तो cake बनाने में तो कुछ भी नहीं है, मेजरिंग या जो भी व्हिपिंग क्रीम के बारे में मालूमात है वो एक दिन के लिए काफ़ी है। अगर आप एक दिन भी वीडियो दो चार छः देख लिए ना, आपको मालूम पड़ जाएगा कि cake कैसे बनाते हैं। लेकिन cake बनाने के लिए हाथों में फिनिशिंग की ज़रूरत है तो cake परफेक्ट रहेगा, जिसके लिए आपको बार बार स्पॉन्ज बनाकर cake बनाना पड़ेगा तो आपके हाथों में फिनिशिंग आएगी। और ज़रूरी नहीं है कि आपके घर में बहुत सारे बच्चे हों कि आप उतना cake बनाकर इन्वेस्ट कर दें। आप पड़ोस में बांटेंगे या और कुछ स्टार्टिंग में तो उतना अच्छा बनेगा ही नहीं, आपको बांटते हुए भी थोड़ा शायद अच्छा ना लगे और शायद आप इतना इन्वेस्ट करना ना चाहें, तो ये वीडियो आपके लिए है। आप भी ऐसे हैं ना पतीली या जो भी, मेरे ख्याल से अगर आप cake बनाना सीख रहे हैं तो टिन तो लाएंगे ही, और मैं वही टिन का यूज़ करी हूँ, अलग से कोई बर्तन नहीं ली हूँ। और ये है ना मेरे बाजू में ही रहते हैं, एकदम बाजू में नहीं, थोड़ा आगे रहते हैं, तो वो मुझे ये रिटर्न किए थे, इसके लिए मैं दी थी, क्योंकि ये तो मेरा पाव के जी वाला टिन है, मैं इसी में बेक करती हूँ। मेरे पास दो दो चार चार नहीं है, मेरे पास एक एक ही है, तो मुझे तो ये चाहिए ही चाहिए था। आप भी टिन लाए होंगे अगर cake बनाना सीख रहे हैं तो आप उस पर है ना बार बार फिनिशिंग करिए। और सच मानिए मैं बहुत पतला लेयर लगाई हूँ। और ये जो मेरा क्रीम है ना ये लेफ़्ट ओवर रखा हुआ था, मैं उनसे बोल दी थी कि ये तो कोई खाएगा नहीं क्रीम, तो इसके लिए मैं लेफ़्ट ओवर कर देती हूँ। और इसका मैंने कोई चार्ज नहीं ली थी, क्योंकि है ना वो लोग दो चार छः cake ले चुके हैं मेरे से, तो मुझे अच्छा नहीं लगा कि एक Prank Cake दे रही हूँ और भी लेफ़्ट ओवर क्रीम से मैं बोल कर ही दी थी, तो मैं इसका कोई चार्ज नहीं करी थी, समझ लो ये फ्री में गया था, मेरी मेहनत जो भी गई। जब अच्छे कस्टमर रहते हैं ना तो थोड़ा इन्वेस्ट करने में कोई दिक्कत नहीं है। और लेफ़्ट ओवर क्रीम भी था, मैं बोली जाने दो बच्चों को ही बनाकर खिलाऊंगी, तो लाओ थोड़ा सा इसी में से इन्वेस्ट कर देती हूँ। तो ये नीचे है ना मेरा बॉर्डर देने का बिल्कुल भी इरादा नहीं था, लेकिन है ना क्या हुआ, टिन का नीचे राउंड रहता है ना तो वो दिख रहा था, तो मैं बोली ये लाओ ये बॉर्डर दे के हाइड कर देती हूँ। और जब क्रीम बनाई तो थोड़ा ज़्यादा ही हो गया था, तो ऊपर भी मैं डबल बॉर्डर करी हूँ और बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा था कि ये Prank Cake है। इनफैक्ट मैं घर में भी दिखाई ना तो सामने वाले को पता ही नहीं चला, जब हाथ में दी ना तो हल्का लगा, तो बोले अरे ये इतना हल्का क्यों है, तो मैं बोली अरे ये Prank Cake है, क्योंकि घर वाले भी पहली बार ही देख रहे थे।
और वो लोग भी बोले कि अरे बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है। और बीच में मैं लव लिख दी थी क्योंकि मैरिज एनिवर्सरी का थीम था उन लोग का सारा cake. तो मैं बोली बीच में क्या करूँ, मेरे पास है ना मैरिज एनिवर्सरी का ना स्टिकर नहीं था और जो था वो स्टैंड वाला था, तो इसके अंदर तो वो जाता ही नहीं। तो मैं बोली जाने दो, लव लिख देती हूँ। उम्मीद करती हूँ जो नया नया सीख रहे हैं उन लोग के लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी, क्योंकि है ना उनको बार बार स्पॉन्ज नहीं बनाना पड़ेगा और उनके हाथों में फिनिशिंग आ ही जाएगी। और ये जो क्रीम है ना उसको आप दो बार यूज़ कर सकते हैं। और मैं ऊपर थोड़ा सा स्प्रिंकल डाल दी थी कि इसका लुक थोड़ा अच्छा लगे, कि सामने वाले को समझ में ही ना आए कि Prank है कि क्या है। और ये रहा मेरे Prank cake का फाइनल लुक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.